Hello guys, welcome to my channel and welcome to JavaScript tutorial. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं object in javascript. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। जैसे कि आप लोगों को पता होगा यार, हमने पिछले वीडियो में देखा था बॉम के बारे में, ब्राउज़र object मॉडल के बारे में, जो कि एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपने उसे चेकआउट नहीं किया है तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कर लें, जिससे आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा ब्राउज़र के बारे में। आज हम पढ़ने वाले हैं object in javascript. तो देखते हैं object क्या है। Object are variable containing variable. तो देखिए, object एक वेरिएबल की तरह होता है जो कि कंटेन करता है बहुत सारे वेरिएबल को। देखिए, JavaScript variable contain single value. जब भी आपने देखा हो कि हम कोई वेरिएबल बनाते हैं javascript में, लाइक that, जैसे मैंने बोला नेम नाम का एक वेरिएबल, तो उसमें हम सिर्फ एक ही वैल्यू स्टोर कर पाते, हम मल्टीपल वैल्यू उसमें स्टोर नहीं करते कुछ इस तरीके से, वो हमें एरर देगा। लेकिन हमें object में हम मल्टीपल वैल्यू को स्टोर कर पाते एक वेरिएबल लेकर। The value are written as name value. जो object में वैल्यू लिखी जाती है वो होती है नेम और वैल्यू के। उसमें जब हम सिंटैक्स लिखेंगे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। Name and value separated by comma. जो और नेम और वैल्यू होती है ना, बेसिकली कॉमा, जो नेम और वैल्यू होती है ये इसे बोलते हैं कॉलन। ये यहाँ पर कॉलन आएगा, कॉलन। तो जो नेम और वैल्यू होती है वो सेपरेट होती है इस तरीके से कॉलन से, और उसके बाद वो कॉमा लगाया जाता है। Then उसके बाद उसको नेक्स्ट लाइन में लाने के लिए कॉमा लगाया जाता है। जिस object में हम कुछ अपडेट भी कर सकते हैं, मान लीजिए हमने कुछ डेटा लिख दिया और हम चाहते हैं कि डेटा को अपडेट कर दे, उसमें नया डेटा डाल दे, हम उसमें कुछ ऐड भी कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि हमने ऐड नहीं किया पहले, हम चाहते हैं कि बाद में ऐड कर दे, तो हम ऐड भी कर सकते हैं और हम कुछ डिलीट भी कर सकते हैं। तो object यार एक वेरिएबल की तरह है जिसमें हम बहुत सारी नेम और वैल्यू की कंटेंट में बहुत सारी चीज़ें स्टोर करते हैं। और javascript में जब हम वेरिएबल बनाते तो सिर्फ एक ही वैल्यू उसमें स्टोर कर पाते थे, लेकिन object में हम मल्टीपल चीज़ें स्टोर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखिए object को लिखते कैसे। तो आप जिस तरीके से वेरिएबल बनाते हैं उसी तरीके से, तो हम एक लेट लेंगे और फॉर एग्जांपल मुझे पर्सन का डेटा स्टोर करना है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा पर्सन। जिस तरीके से आप वेरिएबल का कुछ भी नेम दे सकते हैं उसी तरीके से आप यहाँ पर कुछ भी नेम दे सकते हैं आपकी मर्ज़ी के हिसाब से। Then आपको यहाँ पर लेना है करली ब्रेसेस। तो ये जो करली ब्रेसेस है it forms a object. ये जो करली ब्रेसेस है ये कहलाते हैं object. ये बात ज़रूर ध्यान रखें, curly braces represents a object. अब देखिए हमने एक पर्सन वेरिएबल नेम लिया, इक्वल टू का साइन लगाया और ये जो करली ब्रेसेस है इससे हमारा object बन गया। अब इसके अंदर वैल्यू कैसे लिखते हैं, तो फॉर एग्जांपल पर्सन का कुछ नेम होगा, नेम होगा, सरनेम होगा, तो हम लिख देते फर्स्ट नेम। तो जो फर्स्ट नेम है बेसिकली हम चैनल का नाम लिख देते हैं हमारे कोड विथ सुफियान, ये हमने चैनल का नाम लिख दिया कोड विथ सुफियान, है ना। तो देखिए हमने इसे बोलते हैं object के अंदर नेम, मतलब ये नेम हुआ और ये उसकी वैल्यू हुई, और दोनों को हम सेपरेट कर रहे हैं कॉलन से, और दूसरी नेम और वैल्यू को लिखने के लिए हम कॉमा लिखते हैं। ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें, नेम और वैल्यू सेपरेट करते हैं कॉलन से, और दूसरा नेम और वैल्यू लिखने के लिए हमको लिखना पड़ता है कॉमा, कुछ इस तरीके से कॉमा, है ना। Then हमको नेक्स्ट जो डेटा ऐड करना है हम ऐड कर सकते हैं। अगर हम ये नहीं लगाएंगे, कॉमा नहीं लगाएंगे, और हम चाहते हैं कि कुछ उसके बारे में ऐड करें, लाइक मैं चाहता हूँ कि एज पता है हमको एज भी लिखना है, फॉर एग्जांपल 90, तो देखिए आप एरर आ रहा है। जब मैं कॉमा लगा दूंगा तो एरर नहीं आएगा, तो आप ये बात ज़रूर ध्यान रखें। तो हमने एज भी ऐड कर दी। अब हम स्किल भी डाल देते हैं उसमें। स्किल क्या है, तो हम स्किल डाल देते हैं कि full stack developer हमने स्किल डाल दी। मान लीजिए कि आपको अब इसके आगे कुछ डेटा ऐड नहीं करना है तो आपको कॉमा लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इसके आगे डेटा ऐड करना है तो फिर आप कॉमा लगाएं, नहीं तो आप अगर मान लीजिए इसके आगे आपको कुछ और डेटा ऐड नहीं करना है तो आपको कॉमा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप दूसरा, जैसे कि हमने एज, नेम और वैल्यू को ऐड करा, तो आपको कॉमा लगाना ही लगाना है, नहीं तो इससे एरर आएगा। अब हम देखते हैं कि हम इस तरीके से इसको कैसे गेट कर सकते हैं। आपको सिंपली लॉग लिखना है और सिंपली आपको पर्सन लिख देना है। तो हम सेव करेंगे तो देखिए हमारा पूरा की पूरा object आ चुका है। जैसे हम ओपन करके देखते हैं, एज आ चुकी है, फर्स्ट नेम आ चुका है, स्किल आ चुका है। लेकिन आपने कुछ यहाँ पर नोटिस किया है कि सबसे पहले हमने फर्स्ट नेम लिखा, then as लिखा, उसके बाद हमने स्किल लिखा। लेकिन जब उसने आउटपुट में दिया तो उसने आप देख सकते हैं सबसे पहले एज दिया, फिर फर्स्ट नेम दिया, फिर स्किल दिया। तो यार ये बेसिकली अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आपको वैल्यू देता है। पहले ए आता है, फिर उसके बाद एफ आता है, फिर उसके बाद एस आता है। तो उसने ये ऑर्डर में हमको डेटा दिया इस तरीके से। अब हमने देखा यार हम उसमें कुछ अपडेट भी कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल कि हम यहाँ पर कोड विथ सुफियान की जगह हमको शेख भी ऐड करना है, तो हम उसमें कुछ अपडेट भी कर सकते हैं object में। तो हम किस तरीके से अपडेट कर सकते हैं, तो आपको क्या करना है, हम थोड़ा इसको ऊपर कर लेते हैं। आपको क्या करना है, जो object का नेम है पर्सन डॉट लिखना है, then आपको क्या किस में ऐड करना है कुछ, तो हमको फर्स्ट नेम जो नेम है उसमें ऐड करना है, कुछ अपडेट करना है बेसिकली। तो आपको क्या करना है अपडेट, हमको अपडेट करना है कि code with code with Sufiyan Shaikh आए। बेसिकली हम क्या चाहते हैं कि पूरा ये आए, हमको शेख यहाँ पर नहीं है तो हम बेसिकली शेख अपडेट करना चाहते हैं, है ना। मैंने सेमी कॉलन लगाया और मैं इसको सेव करूँगा और सेव किया और मैंने देखिए ओपन किया तो हमारे पास एज वही है। और आप देख सकते हो मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ तो आप देख सकते हो फर्स्ट नेम में हमारे पास क्या आ गया, कोड विद सुफियान शेख। पहले क्या था, सिर्फ कोड विद सुफियान था, अब क्या आ चुका है, कोड विद सुफियान शेख पूरा की पूरा आ चुका है। तो हमने अपडेट कर दिया कुछ। अब हम कुछ ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कैसे करेंगे, आपको object का नाम लेना है, हमारे पास object का नेम है पर्सन। Then आपको क्या ऐड करना है, फॉर एग्जांपल मुझे लास्ट नेम ऐड करना है, लास्ट नेम, तो मैं लिख दूंगा लास्ट नेम is Sheikh, मैं लास्ट नेम लिख दूंगा शेख। तो ये लास्ट नेम, नेम और वैल्यू हमारा ऐड हो जाएगा। हम इसको सेव करते हैं, कंसोल में जाते हैं, ओपन करते हैं तो देखिए एज, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम भी ऐड हो चुका है। तो हमने अपडेट भी किया object में, ऐड भी किया। अब हम देखते हैं कि कुछ डिलीट कैसे कर सकते हैं हम object में, है ना। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको वही object का नेम लिखना है, object का नेम लिखना है आपको पर्सन, पर्सन डॉट, नहीं आपको पर्सन नहीं लिखना है, आपको सिंपली लिखना है डिलीट, डिलीट पर्सन। अब आपको डिलीट क्या करना है, तो मुझे पर्सन में से मुझे मान लीजिए स्किल को डिलीट करना है। तो आपको किसको डिलीट करना है, डिलीट कीजिए पर्सन में स्किल को, है ना। तो हमको ये डिलीट करना है। तो देखिए सेव किया मैंने, तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि age, first name, last name और स्किल डिलीट हो चुका है। तो आप इस तरीके से कुछ object में कुछ अपडेट भी कर सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। और object के अंदर आप नेम और वैल्यू के फॉर्म में बहुत सारी चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं। आप यहाँ पर स्टूडेंट के डेटा को भी स्टोर कर सकते हैं, उसका name, roll number, class, ID, बहुत सारी चीज़ें आप इस तरीके से स्टोर कर सकते हैं। I hope आप लोगों को यार object समझ आए होंगे क्या होते हैं JavaScript में। अगर यार आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों में यार ज़रूर शेयर करना। और अगर यार आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको इसी तरीका कंटेंट इस चैनल पर मिलने वाला है। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।